Assalamualaikum viewers, welcome to my channel. Video के थंबनेल देख के तो आप लोगों को पता ही चल गया होगा आज के वीडियो के टॉपिक क्या है। सो, आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ Flipkart और मिंत्रा के कुछ ड्रेसेस के afterwash review. तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। सो, सबसे पहले इस ड्रेस से शुरू करते हैं जो येलो कलर का है, राउंड नेक और थ्री क्वार्टर स्लीव्स है, देखिए। और इस पर कुछ बटन्स टाइप के लगा है और इस पर सामने से देखने में जैकेट टाइप लगता है लेकिन जैकेट नहीं है। और नीचे देखिए ये फैब्रिक वर्क है लेकिन अच्छा है बहुत। तीन बार वॉश की हूँ फिर भी इसका कलर ठीक है, एकदम पहले के जैसे ही है। रेयन फैब्रिक का है ये। इसके दुपट्टे के कलर भी बहुत प्यारा है, देखिए। इसमें भी फैब्रिक वर्क है। इसके दुपट्टे की लेंथ बहुत बड़ा है। अगर आप लोगों को पसंद आए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक है, वहाँ से भी परचेस कर सकते हैं ये ड्रेस। गाइस, ये ड्रेस भी बहुत ही खूबसूरत है और एकदम सेम टू सेम ही आया है। ये ये मरून कलर का है और इसका स्लीव्स शॉर्ट स्लीव्स है, आप देख सकते हैं। राउंड नेक, इसके नीचे दो पार्ट है और अंदर लाइनिंग भी प्रोवाइड किए हैं। शिफॉन फैब्रिक का है ये और बहुत ही सॉफ्ट, और इसके पीछे एकदम सिंपल है, प्लेन। साइड में चेन भी दिए है। इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे है, आप चेकआउट कर सकते हैं। ये लाइट ग्रीन कलर का है और इसको मैं चार पांच बार वॉश की हूँ फिर भी इसका कलर एकदम ठीक है। आप लोग देखिए, इसमें फ्लावर्स के प्रिंट है और इसके नेक भी नेक है। और ये मैं एस साइज़ के ऑर्डर की हूँ। इसका स्लीव्स देखिए बहुत ही प्यारा है। कमर पे बेल्ट जैसा दिए है, इसे आप टाइट भी कर सकते हैं। इसका फैब्रिक थोड़ा रेयन और कॉटन जैसा है। इसका कपड़ा बहुत सॉफ्ट है। बैक साइड प्लेन है। ये एक शरारा है, ये क्रीपी फैब्रिक का है। पहले हम इसके पैंट को देखते हैं। पैंट एकदम प्लेन है और बीच में गोटा पट्टी के डिज़ाइन दिए हैं, देखिए बहुत ही प्यारा लग रहा है। और इसका घेर भी अच्छा दिए है। इसके कमर पे पीछे इलास्टिक लगाया है और आगे एकदम प्लेन है। अब कुर्ती को देखते हैं। कुर्ती एकदम प्लेन है, शॉर्ट स्लीव्स है, स्लीव्स पे गोटा पट्टी डिज़ाइन है, राउंड नेक और नेक के वहाँ पे गोटा पट्टी डिज़ाइन है। देखिए बहुत खूबसूरत लग रहा है। और ये मैं इस साइज़ के ऑर्डर की हूँ। इसके बैक साइड भी एकदम प्लेन है।
ये एक टॉप है, आप इसको जीन्स के साथ भी वेयर कर सकते हैं और प्लाजो के साथ भी वेयर कर सकते हैं। इसका थ्री क्वार्टर स्लीव्स है और देखिए ये ऐसे खुल के भी पहन सकते हैं आप, और कुछ बटन्स भी है वहाँ पे, और यहाँ बीच में कटा है। ये जॉर्जेट फैब्रिक का है, बैक साइड एकदम प्लेन है और इसके अंदर लाइनिंग भी प्रोवाइड किए है। इसको भी वॉश कर चुकी हूँ और इसका कलर बहुत ही स्वीट है, बहुत प्यारा है। इसमें छोटा छोटा फ्लावर के प्रिंट है, देख सकते हैं, बहुत खूबसूरत लग रहा है देखने में, और पहनने के बाद तो और भी ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक है, वहाँ से आप चेकआउट भी कर सकते हैं और इसको परचेस भी कर सकते हैं। ये ड्रेस भी बहुत खूबसूरत है गाइस। इसकी कलर बरगंडी कलर जैसा है, बहुत प्यारा कलर है। इसमें जैकेट जैसा है और कॉलर नेक है। देखिए ये मैं एस साइज़ का ऑर्डर की थी और इसके स्लीव्स थ्री क्वार्टर स्लीव्स है। बैक पे भी देखिए जैकेट स्टिच करके है और इसके बाकी बैक साइड एकदम प्लेन है। इसको भी मैं दो बार वॉश की हूँ। ये जॉर्जेट फैब्रिक का है। इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे है, आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। ये भी एक गाउन है जयपुरी प्रिंट का। ये कॉटन फैब्रिक का है और नेक पे कॉलर सिस्टम है। ये एस साइज़ की है, थ्री क्वार्टर स्लीव्स है। ड्रेस के आगे कुछ बटन्स दिए हैं, प्यारा लग रहा है, और नेक पे थोड़ा कटआउट किए हैं। ये ब्लू कलर का है और इसमें फ्लावर के प्रिंट है। इसका घेर भी बहुत ज़्यादा है गाइस। इसका और भी दो कलर अवेलेबल है, रेड और येलो, और बैक साइड पूरा प्लेन है। इसको बहुत बार वॉश की हूँ, फिर भी इसका कलर थोड़ा सा भी फेड नहीं हुआ। आप चेकआउट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक है। ये वेस्टर्न ड्रेस है, देखिए बहुत खूबसूरत है और इसमें दो कलर प्रोवाइड किए हैं, ऑरेंज और बरगंडी कलर का है। स्लीवलेस है ये और वी नेक है। ये पॉलीक्रीपी फैब्रिक का है। इसके नीचे थोड़ा बॉक्स टाइप के कट किए हैं, देखिए।
बैक साइड बिल्कुल प्लेन है और चेन भी दिए हैं। इसमें एक बेल्ट दिया है जो पर्पल कलर का है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक है, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। ये एक शरारा है बरगंडी कलर का। पहले इसके पैंट को देखते हैं। इस शरारा के कमर पे पूरा ही इलास्टिक है। इसमें गोटा पट्टी की डिज़ाइन दिया गया है। पैंट के नीचे भी गोटा पट्टी के डिज़ाइन दिए गया है और इसका घेर भी अच्छा खासा है। अब इसके कुर्ती को देखते हैं। कुर्ती के आगे भी गोटा पट्टी के डिज़ाइन है। ये रेयन फैब्रिक का है, राउंड नेक है और एम साइज़ का है ये। और इसका स्लीव्स भी देखिए बहुत खूबसूरत है। इसमें भी गोटा पट्टी के डिज़ाइन दिए गए हैं। इसको भी मैं वॉश की हूँ लेकिन कलर फेड नहीं हुआ। और यहाँ भी गोटा पट्टी के डिज़ाइन है और नीचे भी गोटा पट्टी के डिज़ाइन है। बैक साइड एकदम प्लेन है।